दोस्तो आज बात होगी कुछ ऐसे धासू पर्फियूम्स की जिनकी खुश्बू तो जरूर प्रीमियम है लेकिन कीमत बिलकुल भी नहीं हाई गाईस वेलकम बाग दिस इस अंशुल भाटिया और वाचिंग पर्फियूम बीस्ट तो friends मैंने जिन पर्फियूम्स का जिक्र अभी थोड़ी दर पहले किया वो Revolve ब्रैंड की तरफ से हाल ही में लाँच की गई उनकी जर्नी कलेक्शन में से है अब ऐसे जर्नी कलेक्शन में उन्होंने बहुत सारे पर्फियूम्स को सुन रखा हो but somehow मैंने इस brand को करीवन 6-7 महीने पहले discover किया था और इनके 2-3 perfumes को use किया था जहां पर मुझे एक satisfactory उनका performance मिला था और response जो था वो बहुत satisfactory था अब इनका एक reward का player green perfume आता है जो कि polo green का smell alike है so in the same way मैंने सोचा कि इनके बाकी perfumes को भी try किया जाए तो अभी जो ये recently launch हुए perfumes है आज हम उनके बारे में बात करेंगे so इनके perfumes की खुश्बू की बात करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा run through करवा देता हूँ कि इनकी packaging कैसी है या presentation कैसी है तो सबसे पहले बात करते हैं इनके exclusive black perfume के बारे में अब ये एक ऐसा perfume है जिसके पहले spray पे ही आप इसके साथ प्यार कर बैठेंगे because ये बहुत ही ज़ादा expensive smell करता है या ये कहूँ कि ये बिल्कुल premium perfume जैसा smell करता है अगर इसकी complexity of the notes की बात करूँ तो इसके अंदर आपको खटे, टीखे, spicy, कही न कहीं मीठे notes और background में whatever का भी hint मिलेगा अब जैसे मैंने आपको कहा कि ये एक premium perfume जैसा smell करता है तो मैं इस perfume को मेरे detailed review के लिए reserve करके रखना चाहता हूँ because मुझे ऐसा लगता है कि मैं आपको इसके बारे में थोड़ा और detail में बताऊँ because अगर under 400 में 400 से कम में आपको बहुत expensive smell करना है तो ये perfume आपके लिए एक right choice है और मेरे इसाब से एक बहुती बढ़िया office और एक formal wear है तो अगला बात कर लेते हैं इनके encore perfume के बारे में अब ये भी मुझे एक बहुती ज़दा spicy, aromatic, lemony, woody और musky type सा perfume लगा ये perfume बहुती ज़दा sharp type सा perfume है बहुती तेज type सी खुश्बू है और इसकी जो ठंडक है या जो इसका तीखा बन है वो end तक बरकरार रहता है अब इन सारी चीजों को देखते हूँ मैं इस perfume को definitely और strongly जिम के लिए recommend करूँगा because जिम की heavy sweating को बहुत easily ले लेता है और इसका projection और lasting बहुती ज़दा जबरदस्त है, exceptional है अब जब आप इसे जिम के अंदर लगाएंगे तो आप महसूस करेंगी कि अगर आप जिम के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक जाते हैं तो इसकी जो खुश्बू का trail है जिसे हम से आज भी बोलते हैं वो बहुत ही ज़दा heavy है अब जब आप कहें जिम के अंदर खड़े होकर किसी के साथ बात भी कर रहे हैं आपके चले जाने के बाद भी आपकी जो खुश्बू की presence है या जो आपकी presence है वो बहुत देर तक कायम रहती है और most likely बहुत सारे ऐसे chances हैं कि आपके जाने के बाद भी लोग आपकी खुश्बू के बारे में बात करें कहने का मतलब यह हुआ कि यह जिम में भी आपको बहुत सारे compliments लेके देगा और अच्छी बात यह है इसकी जो packing है वो 30 ml के अंदर आती है रादर इस journey collection की जितनी भी packing है वो सारी की सारी 30 ml में आती है so it is very easy to carry in your gym bag अगला बात कर लेते हैं इनके superior perfume के बारे में अब हाला कि इसका नाम तो ज़रूर superior है but in this whole lot of 5 perfumes मुझे इसने सबसे जादा कम impress किया वो क्यों? because मुझे ये कुछ ऐसी exceptional खुश्बू नहीं लगी because अगर इसके DNA की बात करूँ तो मुझे ये थोड़ा सा fog impressio और fog expressio जैसा लगा जहां पर बहुत ही ज़ादा आप ये कह सकते हैं कि sharp खुश्बू है, spicy है और बहुत ज़ादा तीखी type सी खुश्बू है, तेज type सी खुश्बू है तो अगर आप तीखी या तेज खुश्बू के fan नहीं है तो ये perfume आपके लिए नहीं है पर ये perfume को मैं किन जगाहों के लिए कौन से मौकों के लिए recommend करूँगा तो मेरे हिसाब से ये जो perfume है ये outdoor activities के लिए बहुत ज़ादा अच्छा है अगर आपकी marketing की job है आपको दिन भर two wheeler में ये local transport से घूमना पड़ता है अपनी job के कारण तो ये perfume उन सारी conditions में अच्छा tick जाता है आप कोई outdoor sports खेलते हैं अगर अगला बात कर लेते हैं इनके bay of hawana perfume के बारे में अब इस perfume का नाम सुनते ही कोई भी इनसान romantic हो सकता है because ये बहुत ज़ादा sensuous और मदमस्त करने वाली खुश्बू है कौन सी ऐसी खुश्बू हैं, कौन सी ऐसी notes है जिनके मिलन से ये जो खुश्बू है बहुत ज़ादा मदूर हो जाती है तो इसके अंदर सारे pleasant notes का इस्तेमाल किया गया है जैसे कि patchouli है, amber है, sandalwood है इसके अंदर कहीं आपको थोड़े से musk के hints भी मिलेंगे अब इस खुश्बू को जैसा मैंने आपको कहा कि बहुत ही romantic type से smell करता है तो उसके चलते मैं इसको as a good date wear के तौर पर आपको recommend करूँगा तो आप अपनी girlfriend को किसी भी अच्छे island पर लेकर जाएए वहाँ पे आप अपनी उस हर चीज का मज़ा लीजिए जो कि आपकी wish list में बहुत देर से थी lasting के आपको फिक्र करने की जुरूरत बिल्कुल भी नहीं है इस perfume में नहीं बलकि इस journey collection के अंदर जेतने भी perfumes है उसके अंदर किसी भी perfume में आपको lasting की चिंता करने की जुरूरत नहीं है बगास सारे के सारे perfumes बहुत अच्छा perform करते है आखिर में बात करते हैं मेरे favorite perfume की जिसका नाम है Cuban tobacco अब इसका नाम सुनते ही आपको क्या लगता है कि इसकी खुश्बू कैसी होगी अगर आपने guess कि इसकी खुश्बू बहुत जादा smoky होगी तो आपका guess बिल्कुल सही है और आप जीतते हैं 7 करोड कास्ट ऐसा हो सकता लेकिन अगर इसकी खुश्बू की बात करो तो इसकी खुश्बू को मैंने reserve किया है मेरे detailed review के लिए और इन 5 perfumes में ये दूसरा एक ऐसा perfume है जिसको मैं मेरे detailed review के लिए बचा के रखना चाता हूँ because बहुत ही जबर्दस type सी कुश्बू है multi-dimensional है multi-facet है और ये भी clone है एक बहुती old school classic vintage perfume का या ये कहें कि designer perfume का and surprisingly उस perfume के बारे में अभी कुछ देर पहले ही मुझे बहुत सारे viewers ने पूछा भी है तो उस wish के चलते हूँ मैं इसका एक detailed review आपको definitely करके बताऊँगा so friends अब end में अगर मैं आपको इन सारे perfumes की कीमत की बात करूँ तो ये एक journey collection के अंडर पूरी की पूरी series इन्हों ने launch की है और इसकी जो quantity आपको मिलती है वो करीम 30 ml के आसपास मिलती है और इनकी जो कीमत है वो है सिर्फ और सिर्फ 399 रुपी और lasting in की क्यों अच्छी है because यहाँ पर technical ये एक point आता है कि जब भी quantity कम रहती है तो कहीं न कहीं उसमें जो perfume oil concentration होता है वो बहुत ज़दा better होता है तो अगर आपको लगे कि आपको 30 ml ये 50 ml के perfumes करीदना चाहते तो वो थोड़ा सा risk free type सा purchase होता है because कहीं न कहीं वो छोटी quantity होती है तो अगर आपको by chance वो perfume पसंद नहीं भी आता है तो आपके जादा पैसे जाया नहीं जाएंगे लेकिन फिर भी आपको एक फैसला लेने में या decision बनाने में easy हो जाएगा असानी हो जाएगी अगर आपको उसके full bottle लेना चाहते है भाला कि इनकी अभी तक full जो bottle है 100 ml की वो तो नहीं launch होई है लेकिन कहीं न कहीं ये 30 ml की जो bottles है वो एक proper value for money product है जहाँ पे आपको performance भी बहुत ज़ादा अच्छा मिलते है ये रहा मेरा Revolve brand के journey collection के perfumes का feedback आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज comment करके बताईए और साथ ही साथ ये भी बताईए कि क्या आपने कभी पहले Revolve brand का नाम सुना है अगर सुना है तो बताईए कब सुना है यहाँ आप इनके किन perfumes को use करते है पहले उसका नाम भी comment करके जुरूर बताईए अभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe भी कीजिए हमारा हौसला बढ़ाने के लिए हमारी community को बढ़ाने के लिए please हमारे वीडियो को जितना हो सके like कीजिए, comment कीजिए और अगले वीडियो तक महकतर ही ये मुस्कुराते रहे until next time enjoy life, take care